जानिये सतीश चंदर मिसरा की सच्चाई सामने आने के बाद भी मयावती क्यों नहीं निकाल पा रही हैं उनको पार्टी से बाहर हेलो दोस्तों अगर आप भी मयावती को देश के प्रधान मंतरी के रूप में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी वाट्साइप और फेस्बुक ग्रूप पर जादा से जादा से जादा सेयर करें मयावती काफी समय से अपने पार्टी के मेंबर सतीष चंदर मिसरा को पार्टी से बाहर निकालने की बाते कर रही हैं लेकिन अब तक सतीष चंदर मिसरा को पार्टी से बाहर नहीं निकाल पाई हैं सतीष चंदर मिस्रा के खिलाफ काफी भरषटाचार के मामले सामने आ चुके हैं उन्हें रंगे हाथों नेताओं को पैसिल देकरो टिकट देते हुए पकड़ा गया है लेकिन उसके बावजूद मैवती उन्हें अब तक पार्टी से बाहर नहीं निकाल पाई है किसी को भी इस कार्ण का पता नहीं है कि इतने भरषटाचार के बावजूद सतीष चंदर मिस्रा पार्टी में बरकरार क्यों रखे गए हैं हाली में एक मुक्तर अंसारी ने भी बयान दिया था जिसमें कहा गया है कि अगर सतीष चंदर मिसरा को पार्टी से बाहर निकाला जाता है तो मायविती के साथ अच्छा नहीं होगा और अब हो सकता है कि इनी बयानों और अन्य किसी कार्णों के कार्ण मायवती पर दबाव बना हुआ है और वही सतीश चंदर मिस्रा को अभी पार्टी से नहीं निकाल पाई हैं गोर तलब है कि सतीश चंदर मिस्रा नेताओं से पैसे लेकर उनको टिकट देते हुए पकड़े गए थे और उनकी भरी सभा में मायवती ने सबके सामने बेच्टी भी की थी और उनकी इसका खुलासा भी किया था और उसी के बाद से कयास लगाए जा रहे थे कि अब जल्द ही मायवती सतीश चंदर मिस्रा को अपने पार्टी से बाहर करने का एलान भी कर सकती है लेकिन अभी तक मायवती ने इस तरह का कोई एलान नहीं दिया है और लगता है कि उन पर किसी तरह का बाहरी दबाव है जिसके एकार वो सतीश चंदर मिस्रा को पार्टी से बाहर नहीं निकाल पा रही है तो दोस्तों क्या लगता है आपको कि किस तरह का दबाव है मायवती पर कि वो सतीश चंदर मिस्रा को भेश्टाचार में लिप्त होने के बावचुद अपनी पार्टी से बाहर नहीं कर पा रही है और दोस्तों अगर आप भी परधान मंत्री के रूप में मायवती को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी वाटसेप और फेस्बूक ग्रूप पर ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद